हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज आपको हम बताएंगे pf संबंधित बहुत बड़ी जानकारी। दोस्तों अगर आप भी एक कंपनी के बाद आप दूसरी कंपनी में जब आप काम करते हो, मतलब मेरा यह है कि आप एक कंपनी में काम करते हो और आप साल, डेढ़ साल, दो साल बाद उस कंपनी को जब छोड़ देते हो, तो उस कंपनी के बाद जब आप दूसरी कंपनी में ज्वाइनिंग हो जाते हो और दूसरी कंपनी में आप काम करते रहते हो, तो उस समय क्या होता है, जब आप इस समय प्रेजेंट में जब आप pf का पैसा निकालते हो तो प्रेजेंट ही कंपनी शो करती है आईडी, ठीक है ना। तो आप उस फर्स्ट की जो आईडी होती है उसका पूरा पैसा आप निकाल नहीं पाते हो। तो उसका पूरा पैसा निकालने के लिए का जो प्रोसेस होता है, उससे पहले आपको pf का जो पैसा है उसको आपको ट्रांसफ़र करना होता है, क्योंकि फर्स्ट आईडी को जब तक आप दूसरे नंबर की जो आईडी होती है उसमें आप ट्रांसफ़र नहीं करोगे तब तक आप फर्स्ट आईडी का पैसा नहीं निकाल पाओगे पूरा, ठीक है। तो यही हम आपको बताएंगे इस वीडियो में कि आपको फर्स्ट आईडी कैसे आपको ट्रांसफ़र करनी है सेकंड आईडी में, और जब वह हो जाती है तो उसके बाद आपको किस प्रकार से पैसा निकालना होता है। तो सब कुछ मैं आपको बारीक बता, बताने वाला हूँ, आपको कुछ नहीं करना, बस वीडियो के अंत तक आपको पूरा बने रहना, वीडियो स्किप मत करना, नहीं तो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। आपको यह भी बताऊँगा कि अगर आप ट्रांसफ़र करते हो तो वह पैसा कितने दिन में आता है और कैसे शो करता है आपकी पासबुक में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट। आप साइन इन कर लेते हो, लॉगिन कर लेते हो, तो उसके बाद में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन आता है जिसको बोलते हैं one member one EPF account transfer request, ठीक है। इससे आपको ट्रांसफ़र के लिए रिक्वेस्ट डालनी होती है, अपना pf फर्स्ट कंपनी को सेकंड कंपनी में ट्रांसफ़र आपको करना होता है, ठीक है। तो इस पर जैसे हम क्लिक करते हैं नहीं होती है, जैसे कि प्रीव्यू, प्रीव्यू का मतलब होता है पहले जो आपकी कंपनी होती है प्रीवियस, उस एम्प्लॉयर की आईडी को आपको मतलब प्रेजेंट में जो भी आप कंपनी में काम करते हो तो उस आईडी में आपको ट्रांसफ़र करना होता है। तो उसके लिए आपको यहाँ से प्रेजेंट वाला ऑप्शन को चुनना होता है। उसके बाद आपको यूएनए नंबर का यहाँ पर आपको डालना होता है, आप मेंबर आईडी भी डाल सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ से यूएनए सबसे बेटर होता है। उसके बाद गेट डिटेल्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको आगे बढ़ना होता है। मैं स्क्रॉल करके आपको थोड़ा दिखा देता हूँ। एक ऑप्शन आता है जिस मेंबर आईडी में आपको सेलेक्ट करना है उसको आपको डालना जरूर होता है। उसके बाद आपका जो आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक होता है उसके ऊपर आपको गेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ओटीपी भेजना होता है, ठीक है ना। अब ओटीपी आपको आ जाएगा तो आपको यहाँ डालना होता है। उसके बाद सबमिट पर आपको क्लिक करना होता है, ठीक है। प्रॉपरली आपको जो इसका वीडियो है मेरे चैनल पर मिल जाएगा, आप जाके देख लेना, क्योंकि मुझे उसमें बहुत चीज़ कवर करनी है, आपको बहुत चीज़ें बतानी है, तो पूरा मैं आपको इसमें बता नहीं सकता, ठीक है ना। प्रॉपर वीडियो अगर आपको देखना है तो pf का पैसा कैसे ट्रांसफ़र करते हैं यह वीडियो मेरा आपके चैनल पर जाके देख लेना। अब इसके बाद जैसे ये आपका ट्रांसफ़र हो जाता है तो आप इसको कैसे चेक करोगे मैं यहाँ से आपको भी दिखा देता हूँ। आपको वही सेम ऑप्शन पर आ जाना है, अपना साइन इन हो जाना है पहले तो यूनिफाइड पोर्टल पर। उसके बाद यूनिफाइड पासवर्ड की मदद जब आप साइन इन हो जाओगे तो आपको यहाँ एक ऑप्शन दिखेगा ट्रैक क्लेम स्टेटस। तो इससे आप क्लेम को स्टेटस को चेक भी कर सकते हो कि आपका फॉर्म जो आपने भरा है ट्रांसफ़र का वह सेलेक्ट हुआ है या नहीं हुआ। तो इस पर क्लिक करके जैसे आप आते हो, आपको दिख रहा होगा कुछ इस प्रकार से आपको नजर आता है। अगर एक्सेप्ट हो जाती है तो कैसे दिखती है, रिजेक्ट हो जाती है तो कैसे दिखती है। ट्रांसफर क्लेम स्टेटस, आप स्टेटस जैसे चेक करोगे तो यहाँ पे उसका रिजल्ट होता है, रिजल्ट को आप यहाँ से देख पाते हो, जिसमें लिखा होता है रिजेक्टेड बाय, कुछ भी हो सकता है, रिजल्ट का बोल रहा हूँ मैं, आप इसका स्टेटस चेक करो तो रिजल्ट में कुछ भी आ सकता है। यहाँ पे रिजेक्ट का दिखा रखा है, मैं आपको दिखा देता हूँ। इस जगह पर लिखा हुआ है फर्स्ट का rejected by field office, field office ने इसको रिजेक्ट कर दिया था। फिर उसके बाद में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा जिसमें लिखा होता है एक्सेप्टेड बाय फील्ड ऑफिस, मतलब फील्ड ऑफिस ने इसको एक्सेप्टेड कर लिया है और ये कुछ दिन में इसका पैसा ट्रांसफ़र वगैरह कर देगा। और जब ट्रांसफ़र हो जाता है तो कैसे शो करता है ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। उसके लिए आपको pf की पासबुक डाउनलोड करनी होगी। अगर आप ये बोलते हो कि पासबुक कैसे डाउनलोड करें, pf का बैलेंस कैसे चेक करें, तो ऑलरेडी मेरे चैनल पर वीडियो है, जाके आप देख लेना। डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक दे दूंगा पासबुक वाला, ठीक है ना। ये ऑप्शन जो आपका पासबुक का है ये आपको शो कर जाएगा। अब यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ, प्रेजेंट में यहाँ पर नज़र आएगा। और जो आपको इसके अंदर आपको रेड कलर का जो दिख रहा है, इसके जस्ट बीच में की तरफ आपको दिखाता हूँ, मैं थोड़ा जूम भी करूँगा। और यहाँ पर लिखा हुआ है टोटल ट्रांसफ़र, ठीक है ना। तो यहाँ से जो ट्रांसफ़र का पैसा आया है सेकंड आईडी में फर्स्ट आईडी का, तो वह मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा जूम करके। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ मैं दिखा देता हूँ जो epfo का लोगो आपको दिख रहा है, जहाँ पर लिखा हुआ है epfo का लोगो, इसके जस्ट नीचे आपको ट्रांजैक्शन दिख रहा होगा, इसमें लिखा हुआ है प्रकार के अंदर टाइप में सीआर, ठीक है। तो सीआर के जस्ट बगल में आप देखोगे विवरण में पर्टिकुलर जो लिखा हुआ है, इसमें आप पढ़ लो, transfer same office old member ID और, और जो MT received credit IS subject to verification, ठीक है ना। तो यहाँ से आप देख सकते हो जो इसका सक्सेसफुली है ये ट्रांसफ़र हो चुका है। और अगर आप यहाँ से इसको चेक कर पाओगे अंशदान के अंदर, तो यहाँ पर लिखा हुआ है कर्मचारी नियोक्ता और पेंशन। इसके अंदर अगर आप देखोगे तो कर्मचारी शेयर में दो हज़ार दो सौ छिहत्तर रुपये का एक अमाउंट नजर आ रहा है। एम्प्लॉयर के अंदर आप अगर चेक कर पाओगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है आठ हज़ार दो सौ चौवालीस रुपये, ठीक है ना। पेंशन का जो पैसा है वह ट्रांसफ़र नहीं हुआ है। जस्ट नीचे मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने आपको बोला भी था जो टोटल यहाँ पर जो बैलेंस दिखा रहा है रेड कलर का, मैंने आपको बोला था, इसके जस्ट ऊपर की तरफ आप देखोगे तो यहाँ लिखा हुआ है बीच वाली लाइन में टोटल ट्रांसफ़र इंटरेस्ट इधर V D R S for the year 2023, ठीक है। इसके अंदर जो अमाउंट है, मैं अमाउंट आपको पहले ऑलरेडी बता चुका हूँ। फिर इसके अंदर जो टोटल कंट्रीब्यूशन का जो अमाउंट था उसके अंदर जो पहले से जो मेंबर आईडी का पड़ा हुआ था पैसा वह शो कर रहा है नौ सौ तिरसठ रुपया, दो सौ चौरानवे और छः सौ उनहत्तर, ठीक है। अब इनको टोटल लगा के जो भी ये जुड़ता है तो यहाँ पर आप देख सकते हो अमाउंट बढ़ चुका है। और यहाँ पर जो अमाउंट हो गया है इसको जुड़ने के बाद में तीन हज़ार दो सौ उनतालीस, आठ हज़ार पाँच सौ अड़तीस। तो इस प्रकार का ये अमाउंट जुड़ चुका है। तो इस प्रकार से आप यहाँ देख सकते हो कि जो ट्रांसफ़र का पैसा होता है वह कुछ इस प्रकार से आपकी पासबुक में शो करता है। मैंने बोला था क्योंकि अगर आपको पूरा पैसा निकालना है पी pf का पहली कंपनी का, तो आपको अगर आप दूसरी कंपनी में काम करते हो, ऑन ड्यूटी हो, तो आपको पहले तो क्या है, पहली कंपनी के अंदर आपको एक्सीडेंट मारने के बाद में आपको ट्रांसफ़र में डालनी होगी रिक्वेस्ट, तब जाके आपका pf का पैसा फर्स्ट आईडी का सेकंड में ट्रांसफ़र हो जाएगा सक्सेसफुली। कुछ इस प्रकार से आपको नज़र भी आ जाएगा। मैंने प्रॉपरली आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। जब आपका इसके अंदर नज़र आ जाएगा तो फिर जाके आप सेकंड आईडी से आप कुछ परसेंटेज एडवांस का निकाल लेना, उसके जस्ट बाद आप अपना फुल एंड फाइनल pf भी निकाल लेना एक्सिडेंट डालने के बाद। तो आशा करता हूँ दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से अगर आपने भी अपना फर्स्ट आईडी का पैसा नहीं निकाल पा रहे हो तो इस प्रकार से आप उसको ट्रांसफर करने के बाद में निकाल लेना। तो दोस्तों ये आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरे वीडियो? अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और pf से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।